सिंदु घंटी की सब्वेता का नास कैसे हुआ या प्रस्ण आज भी प्रस्ण बना हुआ है क्योंकि सिंदु घंटी की सब्वेता के बिनास के सम्मंध में कोई भी ऐसा प्रमाय नहीं मिलता है ऐसा सबूत नहीं मिलता है जिस पर कहा जा सके कि हाँ सिंदू सभिता का विनास इस तरह हुआ हुगा अलग-अलग मत हुने के कारण इदियासकारों के मत भी अलग-अलग बटे हुए हैं जिन्हें आज हम आपके सामने बताने बाले हैं हेलो दोस्तों प्लीज वैलकम टू माई यूटूब चैनल दहिश्ट्री और मैं विकाष्टे के हाजी हुँ आपके सामने तो दोस्तों सिंदू सभिता का विनास कैसे हुआ इस पर हम आपको चाल से पाच ऐसे मूख की तथे बताएंगे जिन पर इतिहास कारों ने कहा है अलग-अलग इतिहास कारों ने कि इस आधार पर सिंदू सभिता का विनास हो सकता है जिसमें आता है बाहरी आकमन कुछ इतिहास कारों का मानना है कि सिंदू भांकी के लोग किसी बरवर जाती के आकमन किसी कार हुए होंगे क्योंकि जो सिंदु वासी लोग थे, सिंदु भाटी की लोगों को सिंदु वासी कहा गया है इसलिए जो सिंदु वासी थे वे धनी एवं सांती प्रिय थे सांती प्रिय थे इसलिए उनके पास हतियार और युद्ध से सम्मंधित कोई प्रबंद नहीं था जिसके कारण यहां माना जा रहा है कि सिंदु वासी किसी बाहरी बर्बर जाती के आकमन का सिकार हुएंगे क्योंकि उत्खनन के दौरान मोहन जोदुडों में गलियों, चौराहूं और घरों के आंग्रों में नरकंकाल के अफसेस पाए गए हैं किन्तु चौकाने वाली बात यहा है कि वे नरकंकाल के अफसेस केवल एक ही नसल के हैं अगर युद्धू हुआ होता या फिर कुछ हुआ होता तो दो नसल के मिलने चाहिए थे एक तो जो युद्ध लड़ रहे हैं और दूसरा जो युद्ध कर रहे हैं यानि कि जो बरबर जातियों ने आकमर किया है उनके भी वहाँ पर अफसेस मिलने चाहिए थे इसके कारण इस विशे कभी इस बिंदू कभी खंडन होता है दोसरे बिंदू पर आते हैं जलवाईयों परिवतन कुछ विद्वानों का मानना है कि जब एक ही जाती कि वहाँ पर नरकंकार मिले हैं तो इसका यह मतलब हो सकता है कि वहाँ पर जलवाईयों परिवतन सूखा या बाण आया होगा सूखा या फिर ऐसा आकाल आया होगा जिसके कारण सभी लोग मानने लगी और इससे जलवाईयों परिवतन कहा गया लेकिन इससे सभी इतियासकारों सहमत नहीं है कुछ इतियासकारों ने इसके अपोजिटिक विशे को रखा है वहाँ है बाण बाण इसलिए क्योंकि मोहन जोड़ों में जो सिंदु सब्वेता के प्रसित नगर है मोहन जो दोड़ों में 21 सेंटी मीटर तक रेत मिली है याने की लगभग 2-3 फिट तक माव कीजिएगा 21 फिट तक रेत मिली है जिससे यहाँ प्रमाण लगाया जाता है कि यहाँ पर बाण आई होगी जिसके कारण लोगों के म्रत्य हुई लेकिन अने की धियासकार इस बात का भी खंडन करते हैं अब आते हैं हम हमारे तीस्तरे विशे पर यहाँ भोकम दोस्तों एक महत पूर्ण प्रस्न है जो हमेशा जीके में पूछा जाता है कि म्रत्यकों का ठीला मोहन जोड़ों के सिंदू सफ्विता के किस नगर को कहा जाता है तो वो है मोहन जोड़ों क्योंकि मोहन जोड़ों की विशे में कहा जाता है कि मोहन जोड़ों साधवार बना और साधवार तूटा क्योंकि उत्खनन के दौरान यहाँ पर साथ तहे मिली है इसका मतलब मोहंज और लोलो का विकास साधवार हुआ होगा और साधवार या धै गया या भूकम के दौरान संभव है कीन्तु यहाँ तो एक नगर विचेश है लेकिन पूरे सिंदु सब्विता के विनास का परण्याम हम सिर्भूकम के अधार पर नहीं लगा सकते हैं दोस्तो इसी तरह पांचवे नंबर पर आता है अकाल या महामारी जिसका हमने आपको जलबायू परिवतन में भी बताया है लेकिन हमें एक बार और इसका बता देते हैं महामारी से मतलब है कि एक महामारी फैली और लोग उसमें लिफ्ट होका जिस प्रकार अभी कोरोना महामारी चल रही है उस प्रकार एक महामारी आई और उसने अपने संपर्क में वहाँ के लोगों को लिया जिसके कारण पूरा सिंदू सामराज्य तबाहा हो गया लेकिन इतिहासकार इससे इससे भी सहमत नहीं है क्योंकि अगर कोई व्यक्ति माहमारी से मलता तो पता लगाया जा सकता था क्योंकि पूरी सिंदू सब्विता ऐसे नास नहीं होती इस तरह पूरे इतिहास काल किसी एक बिंदू पर सैमत नहीं है इसमें अलग अलग बिंदू हमें नज़र आते हैं अंतमIST दोस्तों इतना ही कहना चाहूंगा कि हम इतिहास को भूल सकते हैं लेकिन हम कभी इतिहास से अलग नहीं हो सकते वीडियो देखने के लिए धन्यमा जाहिंद